Hello everyone, welcome to study with Richa. आज हम photosynthesis चैप्टर से नीट के प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए क्वेश्चन की डिस्कशन करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, one scientist culture Cladophora in the suspension of Azotobacter and illuminated the culture by splitting light through a prism. He observe that bacteria accumulated mainly in the region of. तो इसको लर्न करने का ट्रिक है अ प्रिज्म। प्रिज्म जो है वो ट्राइंगल शेप का होता है, तो ट्राइंगल से लर्न रखना है एंगलमैन। एंगलमैन ने प्रिज्म में से वाइट लाइट को पास किया था और उसने देखा था कि वो लाइट स्प्लिट कर गई विबग्योर में, और जहाँ पे ब्लू और रेड रीजन का एरिया था वहाँ पे एजोबैक्टर मेनली अकमुलेट होते हैं। तो इसका आंसर होगा ब्लू एंड रेड लाइट। उसके बाद oxygen is not produce during photosynthesis by, तो इसका आंसर होगा ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया, क्योंकि उनमें सोर्स ऑफ फोटोन जो होता है वो हाइड्रोजन सल्फाइड होता है और एंड में उनके सल्फर और सल्फाइड गैसेस बनती हैं। उसके बाद है anoxygenic photosynthesis is characteristics of, तो ये होगा रोडोस्पाइलम, क्योंकि रोडोस्पाइलम जो है वो ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया है। उसके बाद है ऑक्सीजेनिक photosynthesis अकर इन, तो ये होगा ऑसिटिलेरिया, क्योंकि इसके अंदर क्लोरोफिल ए प्रेजेंट होता है और जहाँ पे पिगमेंट क्लोरोफिल ए होता है वहाँ पे ऑक्सीजेनिक photosynthesis ही होती है। उसके बाद है stroma in the chloroplast of higher plant contain, तो जो हायर प्लांट का क्लोरोप्लास्ट होता है उसके स्ट्रोमा में लाइट इंडिपेंडेंट रिएक्शन होता है, जो ग्रैना होता है उसमें लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन होता है। उसके बाद है emerson enhancement effect and red drop have been instrumental in the discovery of, तो इन्होंने डिस्कवरी की थी फोटो सिस्टम वन और फोटो सिस्टम टू की, जिसमें उन्होंने बोला कि फोटो सिस्टम वन जो है वो 680 नैनोमीटर से अबव की वेवलेंथ की लाइट को एब्जॉर्ब करता है और जो फोटो सिस्टम टू है वो 680 नैनोमीटर से बिलो की वेवलेंथ की जो लाइट होती है उसको एब्जॉर्ब करता है। उसके बाद है क्रोमैटोफोर टेक पार्ट इन, तो जो क्रोमैटोफोर होते हैं वो photosynthesis में टेक पार्ट करते हैं, ये पर्पल बैक्टीरिया और ग्रीन बैक्टीरिया में प्रेजेंट होते हैं। उसके बाद है which fraction of visible spectrum of solar radiation are primary absorb by carotenoid of higher plant. जो कैरोटीनॉइड होते हैं उनके अंदर कैरोटीन और जेंथोफिल प्रेजेंट होता है और ये वॉयलेट और ब्लू ग्रीन लाइट जो है उनको मेनली एब्जॉर्ब करते हैं। उसके बाद है which element is located at the centre of the porphyrin ring of the chlorophyll, तो क्लोरोफिल के सेंटर एलिमेंट जो होता है वो मैग्नीशियम होता है। उसके बाद है chlorophyll A molecule at its carbon atom three of the pyrrole ring to Has one of the following. तो जो क्लोरोफिल होता है उसमें मिथाइल ग्रुप होता है और जो क्लोरोफिल बी होता है उसमें एल्डिहाइड होता है, तो उसमें मिथाइल ग्रुप होगा। उसके बाद है the the core metal of chlorophyll is, तो इसमें भी मैग्नीशियम होगा। उसके बाद है क्लोरोफिल ए अकर इन, तो जो अभी हमने बात की जो क्लोरोफिल ए है, जितने भी प्लांट जो है वो ऑक्सीजन लिबरेट करते हैं उनके अंदर ये प्रेजेंट होता है, ऑक्सीजेनिक PHOTOSYNTHESIS जितने भी करते हैं, तो इसका होगा ऑल ऑक्सीजन लिबरेटिंग ऑटोट्रॉप्स। उसके बाद है photosynthetic pigment found in the chloroplast occur in, तो जो फोटोसिंथेटिक पिगमेंट होते हैं वो थाइलोकॉइड मेम्ब्रेन में प्रेजेंट होते हैं। उसके बाद है the size of chlorophyll molecule is, तो जो क्लोरोफिल मॉलिक्यूल है उसका साइज 15 इंटू फिफ्टीन ऑंगस्ट्रॉन्ग उसका हेड होता है और 20 ऑंगस्ट्रॉन्ग टेल होता है, तो इसका सही आंसर होगा सी। नेक्स्ट है which of following is not a product of light reaction of photosynthesis. तो एटीपी भी बनता है लाइट रिएक्शन में, एनएडीपीएच भी बनता है, ऑक्सीजन भी बनती है, एनएडीएच जो है वो नहीं बनता है। नेक्स्ट है which of following absorb light energy for photosynthesis, very common photosynthetic pigment chlorophyll जो है वो लाइट एनर्जी एब्जॉर्ब करता है। नेक्स्ट है the first step of initiation of photosynthesis will be, जब क्लोरोफिल के फोटोसिंथेटिक यूनिट जो है वो सनलाइट को एब्जॉर्ब करके इलेक्ट्रॉन की एक्साइटमेंट करते हैं, तो वो फर्स्ट स्टेप होता है फोटो, PHOTOSYNTHESIS की इनिशिएशन का। तो आंसर होगा excitement of chlorophyll molecule due to absorption of light. Next है N A D P H two is generated through, तो ये बनता है फोटोसिस्टम वन में at the time of non cyclic photophosphorylation. Next है which of following pigment act as a reaction centre during photosynthesis. तो दो रिएक्शन सेंटर होते हैं, एक पी सेवन हंड्रेड और एक पी सिक्स हंड्रेड एटी, तो यहाँ पे होगा P seven hundred. Next ferredoxin is the constituent of, तो ये फोटोसिस्टम वन का है। फोटोसिस्टम टू के कंस्टिट्यूएंट प्लास्टोक्विनिन, साइटोक्रोम और प्लास्टोसाइनिन होते हैं। नेक्स्ट है in light reaction plastoquinone facilitate the transfer of electron, तो नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन में फोटोसिस्टम टू से इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होते हैं प्लास्टोक्विनिन में और उससे ट्रांसफर होते हैं साइटोक्रोम में, मतलब ये फैसिलिटेट करता है transfer of electron from photosystem two to cytochrome, तो ए जो है वो करेक्ट होगा। नेक्स्ट है in the chloroplast of highest number of photon are found in, तो क्लोरोप्लास्ट जो है उसके ल्यूमन में नंबर ऑफ फोटोन जो है वो प्रेजेंट होते हैं, क्योंकि फोटोन जो है वाटर जो है उसकी फोटोलिसिस थाइलोकॉइड मेम्ब्रेन में होती है और उससे जो भी फोटोन बनते हैं वो सारे ल्यूमन में इकमुलेट हो जाते हैं।
उसके बाद है read the following statement A to D. Both photophosphorylation and oxidative phosphorylation involve uphill transport of photon across the membrane. ये हमने काइमोऑस्मोटिक थ्योरी में पढ़ा था, ये करेक्ट है। नेक्स्ट है in dicot stem a new cambium originated from cell of pericycle at the time of secondary growth. तो ये गलत है, जो कैम्बियम की फॉर्मेशन होती है वो जाइलम और फ्लोएम के बीच में होती है, तो ये गलत है। नेक्स्ट है stamen in the flower of Glosoria and Petunia are polyandrous. तो ये जो है वो करेक्ट है, दो स्टेटमेंट करेक्ट, ये रॉन्ग। नेक्स्ट है symbiotic nitrogen fixer occur in the free living state also in soil. तो ये गलत है, ये कभी भी राइजोबियम जो है वो फ्री लिविंग स्टेट में नहीं पाया जाता है। How many of above statement are right. तो दो जो हैं वो, टू जो है वो राइट हैं और टू जो है वो रॉन्ग है। नेक्स्ट है which of following is essential for photolysis of water. तो एक जो है वो मैंगनीज और एक जो है क्लोरीन, दो जो होते हैं वो एसेंशियल होते हैं फोटोलिसिस ऑफ वाटर के लिए। नेक्स्ट है read the following statement first, second, third and fourth and select the right option having both correct statement. First है G scheme of light reaction takes place in presence of photosystem one only. तो ये गलत है क्योंकि इसमें फोटोसिस्टम वन और टू जो है वो दोनों इन्वॉल्व होते हैं। नेक्स्ट है only photosystem one is functional in cyclic photophosphorylation. ये करेक्ट है, एक ही फोटोसिस्टम जो है वो इन्वॉल्व होता है। नेक्स्ट है cyclic photophosphorylation result into synthesis of ATP and NADPH2। ये गलत है क्योंकि साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन में सिर्फ एटीपी की फॉर्मेशन होती है। नेक्स्ट है stromal lamellae lack photosystem two as well as NADPH। ये एनएडीपी ये करेक्ट है क्योंकि स्ट्रोमल लैमेली में सिर्फ साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन होती है, उसमें सिर्फ फोटोसिस्टम वन ही इन्वॉल्व होता है। तो इसमें जो क्वेश्चन, जो ऑप्शन टू है और फोर है ये करेक्ट है, तो ए जो होगा वो करेक्ट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट है cyclic photophosphorylation result in the formation of. तो साइक्लिक में अभी हमने बात की सिर्फ एटीपी की फॉर्मेशन होती है। नेक्स्ट है electron are excited chlorophyll from, electron from excited chlorophyll molecules of photosystem two are accepted first by. तो फोटोसिस्टम टू में मेनली इलेक्ट्रॉन जो है वो प्लास्टोक्विनिन एक्सेप्ट करता है, उसके बाद वो इलेक्ट्रॉन जाते हैं साइटोक्रोम के पास और फिर जाते हैं प्लास्टोसाइनिन के पास, तो यहाँ पे क्विनिन जो होगा वो करेक्ट होगा। उसके बाद है first acceptor of electron from an excited chlorophyll molecule of photosystem two, same question है, यहाँ पे भी क्विनिन आएगा। उसके बाद है in photosystem one the first electron acceptor is. Photosystem one में फर्स्ट इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर जो होता है वो आयरन और सल्फर प्रोटीन का एक कॉम्प्लेक्स होता है, प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर बोलते हैं उसको। तो यहाँ पर ऑप्शन होगा ए। नेक्स्ट है which of following is concern with photophosphorylation. तो फोटोफॉस्फोराइलेशन जो होता है वो A D P plus inorganic phosphate से फॉर्मेशन होती है एटीपी की। अगर वो लाइट की प्रेजेंस में होती है तो उसको बोलते हैं फोटोफॉस्फोराइलेशन। तो यहाँ पे फोटोफॉस्फोराइलेशन का करेक्ट ऑप्शन जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है in photosynthesis energy from light reaction to dark reaction is transferred in the form of, तो इसका आंसर होगा B, ATP. The next is which pigment system is inactivated in red drop. तो रेड ड्रॉप में फोटो सिस्टम टू जो है वो इनएक्टिव होता है क्योंकि वो 680 नैनोमीटर से अबव की वेवलेंथ की लाइट को एब्जॉर्ब नहीं कर सकता है। नेक्स्ट है during light reaction of photosynthesis which of following phenomena is observed during the cyclic phosphorylation and non cyclic photophosphorylation. तो साइक्लिक में एटीपी की फॉर्मेशन होती है, नॉन साइक्लिक में एटीपी की, N A D P H two की और ऑक्सीजन की। तो दोनों में कॉमन क्या है, एटीपी की फॉर्मेशन, तो करेक्ट होगा फॉर्मेशन ऑफ एटीपी। नेक्स्ट है a photosynthesizing plant is releasing oxygen 80 isotope more than normal, the plant must have been supplied with, क्योंकि PHOTOSYNTHESIS में सोर्स ऑफ ऑक्सीजन जो होता है वो वाटर होता है, तो ऑक्सीजन 18 आइसोटोप रिलीज हो रहा है, तो मतलब वाटर प्लस ऑक्सीजन 18, बी जो है वो करेक्ट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट है फोटो सिस्टम टू अकर इन, क्योंकि ये लाइट रिएक्शन है तो लाइट रिएक्शन जो होता है वो क्लोरोप्लास्ट के ग्रैना में होता है, बी इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट है N A D P is reduce to N A D P H in, तो ये नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन में होता है जब फोटो सिस्टम वन से इलेक्ट्रॉन जो है वो प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर के पास जाते हैं और वहाँ से फेरेडॉक्सिन के पास जाते हैं, तो फेरेडॉक्सिन के पास जाते हैं तो वहाँ पर एन ए डी पी जो है वो रिड्यूस कर जाता है एन ए डी पी एच में। नेक्स्ट है in photosynthesis the light independent reaction takes place. तो लाइट इंडिपेंडेंट रिएक्शन जो होता है वो स्ट्रोमा में होता है, जो लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन होता है वो ग्रैना में होता है। नेक्स्ट है which of following organism correctly matched with the three characteristics. First है C three pathway, pathway in C pea plant correct है क्योंकि सभी प्लांट्स के अंदर सी थ्री पाथवे तो होता है, चाहे वो कैम प्लांट हो चाहे सी फोर प्लांट हो, सी थ्री पाथवे सब में होता है। एंडोस्पर्मिक सीड ये गलत है, ये एंडोस्पर्मिक सीड नहीं नॉन एंडोस्पर्मिक सीड है क्योंकि पी जो है वो डाइकॉट है, ये गलत है। नेक्स्ट है टोमेटो ट्विस्टेड एस्टिवेशन, ये गलत है क्योंकि इसमें ट्विस्टेड नहीं वेलवेट एस्टिवेशन होती है। नेक्स्ट है अनियन बल्ब इम्ब्रिकेट एस्टिवेशन और एक्सिलरी प्लेसेंटेशन करेक्ट है। तो इसमें करेक्ट जो होगा वो सी होगा। मेज़ में सी थ्री पाथवे होता ही नहीं, उसमें सी फोर पाथवे होता है, ये भी गलत है। नेक्स्ट है P P G A as the first C O two fixation product was discovered in photosynthesis of, तो ये डिस्कवर हुआ था in the photosynthesis of algae, जो c3 cycle में बनता है पीजीए। नेक्स्ट है the chemiosmotic coupling hypothesis of oxidative phosphorylation propose that adenosine triphosphate is formed because first है a photon gradient for, forms across the inner membrane, बिल्कुल करेक्ट है, ये हमने काइमोऑस्मोटिक थ्योरी में एक्सप्लेन किया था कि फोटोन ग्रेडियंट बनता है अक्रॉस the membrane, तो ये करेक्ट है। Next, chemiosmotic theory of ATP synthesis in the chloroplast and mitochondria is based on, तो ये भी हमने डिस्कस किया था, ये दोनों बेस्ड होती हैं फोटोन ग्रेडियंट पे, प्रोटॉन ग्रेडियंट पे, तो डी जो है वो करेक्ट होगा। नेक्स्ट है in C three plant the first stable product of photosynthesis during dark reaction, तो डार्क रिएक्शन के टाइम पे फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट जो है वो बनता है फॉस्फो ग्लिसरिक एसिड, इसीलिए इसको जो थ्री कार्बन कंपाउंड होता है इसीलिए इसको c3 cycle भी बोलते हैं, और जिन प्लांट के अंदर ये होता है उनको सी थ्री प्लांट बोलते हैं। उसके बाद है for assimilation of one carbon dioxide which molecule the energy required for ATP and NADPH2, इसको हमने ट्रिक के हेल्प से डिस्कस किया था कि वन टू थ्री ट्रिक लगाया था हमने कि एक कार्बन डाइऑक्साइड की फिक्सेशन के लिए हमें two N A D P H two और थ्री जो है वो एटीपी कंज्यूम करने पड़ते हैं। तो ऑप्शन होगा C three A T P and two N A D P H two. Next है for the synthesis of one glucose molecule of Calvin cycle operates for, तो एक सी ओ टू की फिक्सेशन के लिए हम एक कैल्विन साइकिल करते हैं एक कार्बन, और अगर सिक्स कार्बन होंगे ग्लूकोज में तो उनके लिए हमें कैल्विन साइकिल को सिक्स टाइम जो है वो रिपीट करना पड़ेगा, ऑपरेट करना पड़ेगा। नेक्स्ट है carbon dioxide acceptor in C three plant is, तो पीजीए, पीजीए तो उसमें बनता है, एक्सेप्टर नहीं है। उसके बाद है पेप, ये सी फोर प्लांट में होती है। आर यू डी पी या आर यू बी पी जो है ये करेक्ट है, राइबोलोज वन फाइव डाईफॉस्फेट जो है वो फर्स्ट एक्सेप्टर है c3 cycle का, ये करेक्ट है। कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सेप्टर है ये सी थ्री प्लांट में।
नेक्स्ट है the mechanism of ATP formation both in chloroplast and mitochondria is explained by, ये कीमोऑस्मोटिक थ्योरी से एक्सप्लेन होता है, ये भी हमने डिस्कस किया है अपनी वीडियोस में। नेक्स्ट है what will be the number of Calvin cycle to generate one molecule of hexose. तो हेक्सोज मतलब ऐसा कार्बन जिसमें सिक्स मॉलिक्यूल हों, तो उसको जो है वो जनरेट करने के लिए कैल्विन साइकिल सिक्स टाइम जो है वो रिपीट करना पड़ेगा। नेक्स्ट है the primary C O two acceptor during C O two fixation in C three plant is, तो ये भी हमने अभी ऊपर डिस्कस कर लिया, आर यू डी पी और राइबुलोज वन फाइव डाईफॉस्फेट, तो बी जो है इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। Is the carbon dioxide acceptor in Calvin cycle of C three plant is, अभी डिस्कस किया हमने R U D P ribulose one five diphosphate. Next है which technique has develop in investigation of Calvin cycle. तो कैल्विन और उसके को वर्कर ने carbon fourteen radioactive isotope use किया था कैल्विन साइकिल को डिस्कवर करने में, तो आंसर आएगा radio active isotope technique. Next है dark reaction of photosynthesis occur in, तो ग्रैनल थाइलोकॉइड में तो लाइट रिएक्शन होता है, स्ट्रोमल लैमेली में भी लाइट रिएक्शन होता है, स्ट्रोमा आउटसाइड फोटोसिंथेटिक लैमेली जो है ये करेक्ट होगा। नेक्स्ट है carbon dioxide join the photosynthetic path pathway in, तो कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो C three C four cycle में और कैम प्लांट के अंदर एंटर करती है, तो वो सारे डार्क रिएक्शन में आते हैं, तो यहाँ पे आंसर होगा डार्क रिएक्शन। बाकी ये सारे लाइट रिएक्शन जो है यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड जो एंटर नहीं करती है, इनमें सिर्फ असेंबलेटरी पावर बनती है। जो लाइट रिएक्शन होता है उसमें A T P N A D P H की फॉर्मेशन होती है। जो डार्क रिएक्शन जो है वो यूज़ करते हैं पेड़ पौधों का भोजन बनाने के लिए बायोसिंथेटिक फेज में c3 cycle में। नेक्स्ट है phosphoenol pyruvate PEP is the primary C O two acceptor of, तो ये है सी फोर प्लांट में, पेप जो है वो सी फोर प्लांट में प्राइमरी एक्सेप्टर है सी ओ टू का। नेक्स्ट है a plant in your garden avoid photo respiratory losses, मतलब ऐसा प्लांट जिसमें फोटो रेस्पिरेशन नहीं होती है, has improved water use efficiency, so high rate of photosynthesis at high temperature and has improved efficiency of nitrogen utilization. In which of following physiological group would you assign this plant? तो जो प्लांट जिनमें फोटो रेस्पिरेशन नहीं होती है और हाई टेम्परेचर को अडेप्टेड होते हैं, ये भी हमने अपनी वीडियोस में डिस्कस किया हुआ है, वो सी फोर प्लांट होते हैं, तो इसमें करेक्ट ऑप्शन होगा सी फोर। नेक्स्ट है बंडल सीथ सेल हैज़, ये भी हमने पहले डिस्कस किया है अपनी वीडियो में कि जो बंडल सीथ सेल होते हैं उनमें रुबिस्को होती है। जो मीजोफिल सेल होते हैं सी फोर प्लांट के उनके मीजोफिल सेल में पेपकेज इंजाइम होता है और सी थ्री प्लांट के मीजोफिल सेल में रुबिस्को होती है। पर सी फोर प्लांट के जो बंडल शीथ सेल हैं इनके अंदर रुबिस्को होती है। तो इसमें करेक्ट ऑप्शन होगा bundle sheath cell are rich in rubisco. Next है CAM help the plant in, तो कैम प्लांट जो है वो वाटर कंजर्वेशन में हेल्प करते हैं। नेक्स्ट है in Kranz anatomy the bundle sheath cell have thin wall, गलत है, थिन वॉल नहीं होती है, वो थिक वॉल होते हैं। नेक्स्ट है मैनी इंट्रासेलुलर स्पेसेस, ये भी गलत है, उनमें इंट्रासेलुलर स्पेस नहीं होता है। एंड नो क्लोरोप्लास्ट, ये भी गलत है, उनमें लार्ज नंबर ऑफ क्लोरोप्लास्ट होता है, मीजोफिल सेल में अलग और बंडल शीथ सेल में अलग। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है वो गलत है। नेक्स्ट है थिक वॉल, ये करेक्ट है। नो इंट्रासेलुलर स्पेस, ये भी करेक्ट है। लार्ज नंबर ऑफ क्लोरोप्लास्ट, ये भी करेक्ट है, तो बी ही इसमें करेक्ट है। नेक्स्ट है study the pathway given below. तो ये सी फोर साइकिल जो है एनसीईआरटी की बुक से किया दिया है। इसको लर्न करने का ट्रिक हमने पहले डिस्कस किया हुआ है कि मीजोफिल सेल को हम कर लेंगे, मान लेंगे एमएससी, बंडल सी सेल को हम मान लेंगे बीएससी। अब फॉस्फोइनोल पायरुवेट से हम ट्रिक में इसको मान लेते थे पेप या पेप्सी। पेप्सी ने कार्बन डाइऑक्साइड के कार्बन के साथ फिक्सेशन करके, तो फिक्सेशन से हमने फर्स्ट पॉइंट में लिखा था फिक्सेशन, तो फर्स्ट पॉइंट ए आ जाएगा फिक्सेशन। सी फोर एसिड बना लिया, फिर उसको ट्रांसपोर्ट कर दिया गया एमएससी से बीएससी में डाउनवर्ड, तो यहाँ पे आएगा डीकार्बोक्सिलेशन कार्बन डाइऑक्साइड की रिमूवल के लिए, तो बी में आएगा कार्बोक्सिलेशन। फिर उसने सी थ्री एसिड बना लिया, फिर वो ट्रांसपोर्ट हो गई मीजोफिल सेल में और वहाँ पे रीजनरेट होने के लिए उसको टू ए टी पी खर्च करने पड़े, तो तीसरे में आएगा रीजनरेट। तो फिक्सेशन, उसके बाद डीकार्बोक्सिलेशन और फिर रीजनरेशन, तो इसमें करेक्ट ऑप्शन होगा सी। उसके बाद है Kranz anatomy is one of the characteristics of leaves of, तो ये सी फोर प्लांट में होती है, तो इसमें आएगा शुगर केन, क्योंकि शुगर केन जो है वो सी फोर प्लांट है, तो इसका लर्न करने का ट्रिक भी हमने अपनी वीडियोस में डिस्कस किया है। नेक्स्ट है the C four plant are photosynthetically more efficient than C three plant because, first है the C O two efflux is not prevented, ये तो गलत है। नेक्स्ट है they have more chloroplast, ये करेक्ट है, उनके पास मोर क्लोरोप्लास्ट होता है और दो तरह के सेल होते हैं, मीजोफिल सेल और बंडल सी सेल, तो बी जो है वो सिक्सटी का करेक्ट होगा। नेक्स्ट है in the leaves of C four plant maleic acid synthesize during C O two fixation occur in. तो जो मैलिक एसिड बनता है वो सी फोर एसिड होता है, वो इस पिक्चर में देखें यहाँ पे बनता है। यहाँ पे मीजोफिल सेल में जो सी फोर एसिड दिया है वो मैलिक एसिड होता है जो एंटर करता है मीजोफिल सेल से बंडल सी सेल में। तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा मेसोफिल सेल डी। नेक्स्ट है in the leaves of C four plant maleic acid formation of C O two, ये भी सेम क्वेश्चन हो गया, इसका भी मीजोफिल आंसर होगा। नेक्स्ट है as compare to C three plant how many additional molecule of A T P are needed for net production of one molecule of hexose sugar by C four plant. तो इसको कैलकुलेट करने का ट्रिक हमने किया था वन टू थ्री कि जो कैल्विन साइकिल है उसमें वन कार्बन डाइऑक्साइड की फिक्सेशन में थ्री ए टी पी लगते हैं, तो ग्लूकोज में सिक्स मॉलिक्यूल होते हैं, तो multiply by six is equal to eighteen A T P जो है वो कंज्यूम होंगे। सी फोर प्लांट का ट्रिक था वन टू फाइव, मतलब वन सी ओ टू की फिक्सेशन के लिए फाइव ए टी पी लगते हैं, तो ग्लूकोज में सिक्स, तो टोटल ए टी पी जो है वो थर्टी ए टी पी लगेंगे। तो थर्टी और एटीन का डिफरेंस हुआ ट्वेल्व ए टी पी का, तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा ट्वेल्व। नेक्स्ट है photosynthesis in C four plant is relatively less limited by atmospheric C O two level because कि जो एटमॉस्फेयर में सी ओ टू का लेवल जो है वो लो भी हो जाए तो सी फोर प्लांट को ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, पर सी थ्री प्लांट के लिए अगर सी ओ टू का लेवल कम हो जाए तो वो फोटो रेस्पिरेशन की प्रोसेस शुरू कर देते हैं। तो सी फोर प्लांट में ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो वहाँ पे सी ओ टू की फिक्सेशन होती है पेप के साथ, उसको कैटालाइज करता है P E P carboxylase enzyme. तो इसका ऑप्शन होगा effective pumping of C O two in bundle sheath cell, ये भी नहीं है। Rubisco in C four plant has higher affinity, ये भी नहीं है। Four carbon acid are the primary initially C O two fixation product, ये भी नहीं है। The primary fixation of C O two is mediated by PEPcase carboxylase, तो ये जो है वो करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट है in sugar cane plant C O two fixation is fixed to maleic acid in which of the enzyme that fixes C O two. तो शुगर केन जो है वो सी फोर प्लांट है, तो उसमें कौन सा एंजाइम लगता है वो अभी हमने डिस्कस किया, पेप कार्बोक्सिलेज, जिसको बोलते हैं फॉस्फोइनोल पायरुविक एसिड कार्बोक्सिलेज, तो इसमें करेक्ट होगा बी। नेक्स्ट है stomata of CAM plant are, क्योंकि जो कैम प्लांट होते हैं उन्होंने वाटर को कंजर्व करना होता है, तो उनके स्टोमेटा जो है वो दिन के टाइम पे क्लोज रहते हैं और रात के टाइम पे ओपन करते हैं। तो इसमें करेक्ट ऑप्शन होगा open during night and close during day. Next है विच पेयर इज़ रॉन्ग, इनमें से कौन सा पेयर रॉन्ग है? तो फर्स्ट है सी थ्री मेज, ये गलत है क्योंकि सी मेज जो है वो सी फोर प्लांट है, सी थ्री नहीं है। तो बाकी देख लेते हैं, सी फोर में क्रंच एनाटॉमी होती है, ठीक है, कैल्विन फॉस्फोग्लिसरिक एसिड बनता है फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट, ठीक है, और हैस लैक में ऑक्सैलो एसिडिक एसिड बनता है, ये भी करेक्ट है। तो इसमें करेक्ट जो नहीं है वो है ए। नेक्स्ट है which is the first C O two acceptor enzyme in C four plant, अभी हमने किया पेप कार्बोक्सिलेज। नेक्स्ट है in C four plant C O two combined with, तो ये कंबाइंड करती है P E P phosphoenol pyruvate के साथ C O two C four plant में, तो इसका आंसर होगा ए। नेक्स्ट है in C four plant C O two fixation is done by, तो सी थ्री प्लांट में सी ओ टू फिक्सेशन जो है वो मीजोफिल सेल में होती है, सी थ्री प्लांट में भी सी ओ टू की फिक्सेशन मीजोफिल सेल में होती है, दोनों में ही मीजोफिल सेल में सी ओ टू की फिक्सेशन होगी। नेक्स्ट है in C O two fixation during C four pathway occur in the chloroplast of, अभी किया हमने मीजोफिल सेल। नेक्स्ट है which one is the C four plant, कि इनमें सी फोर प्लांट कौन सा है, तो उसको लर्न करने का ट्रिक भी हमने किया था, मैप्स, पपाया, पोटैटो, पी और मेज। मेज जो है वो सी फोर प्लांट है। नेक्स्ट है the enzyme that catalyses carbon dioxide fixation in C four plant, अभी किया हमने पेप कार्बोक्सिलेज, बी करेक्ट है। The first carbon dioxide acceptor in C four plant is PEP होता है, फॉस्फो इनोल पायरुवेट, तो ये करेक्ट होगा। नेक्स्ट है crunch anatomy is typical of, तो ये क्रंच एनाटॉमी जो है वो सी फोर प्लांट में होती है, जिसमें दो तरह के सेल होते हैं, bundle sheath cell C four plant में और मीजोफिल सेल। नेक्स्ट है in C four plant Calvin cycle operates in, first है stroma of bundle sheath chloroplast, बिल्कुल सही है ये, क्योंकि Calvin cycle bundle sheath cell में ही होता है, पर वो ग्रैना में नहीं होता है, क्योंकि ग्रैना में तो लाइट रिएक्शन होते हैं, तो सी फोर तो डार्क रिएक्शन है, तो ऑब्वियस सी बात है कि ये stroma of bundle sheath cell में ही होगा। गाइस नेक्स्ट टॉपिक है photorespiration and factor affecting rate of photosynthesis. इन दोनों टॉपिक की वीडियो ऑलरेडी हमने बनाई हुई है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। और इस चैप्टर को स्टडी करने के लिए हमने short notes, flow chart, diagram और ट्रिक का यूज़ करके पूरी एक प्लेलिस्ट बनाई हुई है, जिसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। तो गाइज़ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.